एक सोचालिस करोड जन्ता का भारत, दोसोचालिस करोड आंखों का भारत, एक ऐसा भारत जिसका युवा सबसे महान और सबसे आगे हैं भारत में कुछ चीजे ठीक होनी जरूरी है, आज कल के प्राइवेट स्कूल पैसा छापने की मशीन बन चुके है खुशी, तुलाश, अभिमान, गर्व, ना जाने कितनी ही भावनाएं, आज हम सब के मन में कहीं न कहीं उमर गुहर रही है एक सोचालिस करोड जन्ता का भारत, दोसोचालिस करोड आंखों का भारत, एक ऐसा भारत जिसका युवा सबसे महान और सबसे आगे है ऐसा भारत जो युवा पीडी को प्रस्ताहन देता है, ऐसा भारत जो पटल पर सूरज की तरह चमकने वाला भारत ऐसा भारत जो जल्द ही विश्व गुरु में अपना स्थान सपन से अगर निये पाएगा आज उस भारत की जन्म मुवी पर पैदा होने के लिए अपने आपको गौरवन्तित महसूस कर रही हूं एक ऐसे देश में पादक पैदा होने के लिए एक ऐसे देश में जन्म पाने के लिए जहां सद्वप्रिय धर्म है धर्म देश धर्म जन्सेवा एवन सांस्कृतिक चेतना मंच को तहे दिल से शुक्रिया देना चाहती हूं कि वैं मौका देते हैं हर उस बच्चे को हर उस युवा को मंच पर आने का देश के प्रतिभावना को समर्बित करने का दिखाने का धन्यवाद एक बार फिर से भारत माता की भारत माता की भारत में कुछ चीजे ठीक होनी जरूरी है आज कल के प्राइवेट स्कूल पैसा चापने की मशीन बन चुके है जो चात्रों और अभिवावों की असुरक्षा पर गित द्रिश्टी लगाए रहे हैं आपको ये जानकर हरानी होगी आदों को पता भी होगा हमारे देश के प्राइवेट स्कूल में साट से भी जादा चात्रों के लिए केवल एक अध्यापक नई उत्तो होता है क्या ये सही है साथियों याद रखिये संघशों के साए में हमारा इतिहास बनता है जिस और जवानी चलती है उस और जमाना चलता है हमें जरूरत है मजबूद नियम बनाने की प्राइवेट स्कूल संसान आदर्शित रूप से संचालित हो और छात्रों की भलाई को प्राथ मिक्ता दे